वृंदावन बिहारी लाल की, राधा रानी की जय। ये प्रश्न किसी ने हमसे पूछा नहीं है, लेकिन मैं इसलिए इसको सुना रहा हूँ कि आज मेरे साथ एक इंसिडेंट ऐसा था। कोई भक्त सहज श्रद्धा बस नोट कुछ भगवान के लिए दे रहा था, तो मैंने कहा कि मैं मंदिर में नहीं जाऊंगा, और इत्र भी लगाना था भगवान को, क्योंकि मैंने नोट पकड़ लिया इसलिए मंदिर में नहीं जाऊंगा। अब समझो इस बात को। तो उसने कहा कि तो लक्ष्मी है। अब लक्ष्मी और नोट का अंतर समझ लो भाई मेरे। लक्ष्मी नोट नहीं होती है। लक्ष्मी कौन है? लक्ष्मी है जो आत्मा का पोषण करती हैं, और आत्मा सबके शरीर में, अहम आत्मा गुडा के सर्व सर्वभूता से स्थित। गीता के दसवें अध्याय में भगवान ने कहा मैं सभी जीवों में आत्मा रूप में हूं। तो जीवात्मा का पोषण किस चीज से होता है? ऑक्सीजन से हो रहा है। और हरी सब्जी, चावल, दाल, गेहूं का आटा, जौ, गुड़, चीनी, यही से हो रहा है ना। और फिर ये क्या है? लक्ष्मी यदि नहीं माना, आज मैं इसको स्पष्ट कर स्पष्टीकरण करना चाहता हूँ। इसको क्लियर करना बहुत जरूरी, भक्त लोग नहीं तो भूल जाते हैं। Currency Notes, इसका इंग्लिश में नाम है Currency Note. करेंसी का मतलब क्या? करंट की तरह जो बहता जाए, तुम्हारे हाथ में है फिर अगले हाथ में, फिर अगले हाथ में, वो रुकता नहीं है, चलता जाता है। और रुक गया तो करेंसी नहीं है फिर वो। तो करेंसी अर्थात करंट की तरह बहता जाए, तो वो करंट की तरह बहता जा रहा, वो क्या है? वो उसका हिंदी नाम है, Currency Note का हिंदी नाम है चलित पत्र। चलित पत्र नाम है, और हिंदी बोलोगे तो लोग समझेंगे ही नहीं। Currency Note का हिंदी नाम है चलित पत्र। ये लक्ष्मी अर्थात खाने पीने की चीज जिससे शरीर का पोषण होता है, उसके लिए लिखा गया एक सरकारी पत्र है। सरकारी पत्र है ये नोट जो है, सरकारी पत्र है। इसको लेकर कहीं जाओगे तो खाने को कुछ मिल जाएगा, लेकिन तुम सोचो कि इसी से पेट भर जाएगा और मैं उसको खाने वाली चीज़ लेने नहीं जाऊंगा, तो तुम चाहे जितनी गंदी नोट पानी में डाल के पी जाओ, बीमार पड़ सकते हो, लेकिन पेट नहीं भरेगा तुम्हारा। चाहे नोट पुरानी हो चाहे गंदी हो, उसको पानी में डाल के कूट के पी लो, चाहे दाल सब्जी की जगह उसको खाओ, पेट नहीं भरना है। तो ये लक्ष्मी नहीं है। इसलिए ये बात समझो, लक्ष्मी के लिए लिखा गया सरकारी पत्र है लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए ये बनाया हुआ सरकारी पत्र है, तो लक्ष्मी के लिए ये पत्र लिखा गया, इसलिए इसको गंदा मत किया करो। आप थूक लगाते हो, और शराबी थूक लगा रहा, कसाई लगा रहा, गंदा से गंदा आदमी, झाड़ू वाला सब थूक लगा रहे हैं। अब उस पत्र को इतना गंदा कर दिया कि अब भगवान के कपड़े में छुआने लायक वो नहीं है। बात समझ में आ रही है ना? अब भगवान के ऊपर तुम वो गंदा नोट फेंको या भगवान को छुआओ, शालिग्राम जी के ऊपर सीधा नोट रख दिया, बिल्कुल गलत बात है, ये नहीं करो। अरे उस नोट से तुम फूल माला खरीद के लाओ, वो भगवान को चढ़ाओ, वो पहनाओ, वो तो ठीक। भगवान के लिए भोग ले आए उस नोट से, ठीक है, उस उसमें लिखा हुआ मैं धारक को इतना रुपया देने का वचन देता हूं, वो पत्र हुआ। गवर्नमेंट ये कह रही कि मैं जो इसको रच, अब अंतर क्या है कि एक चलित पत्र है, वैसे किसी एक व्यक्ति विशेष के लिए पत्र लिखा जाता है और वो वही उसको उपयोग कर सकता है, लेकिन ये मूविंग लेटर है, चलित पत्र का मूविंग लेटर है, जी जहाँ जहाँ जाएगा वहाँ वहाँ इसका उपयोग हो सकता है। तो ये लक्ष्मी नहीं है, लक्ष्मी को अर्थात खाद्य, लक्ष्मी क्या है? खाद्य पदार्थ, पोषक पदार्थ, ऑक्सीजन लक्ष्मी है, सब्जी लक्ष्मी है, दूध लक्ष्मी है, जिससे नारायण जो अंदर बैठे हैं उनकी सेवा हो रही है। समझ में आई बात? तो अब एक नोट भगवान के ऊपर नहीं स्पर्श कराओ, माला फूल चढ़ाओ तो ठीक है। तो भाई मैं, मैंने जो नियम बनाया, अब मैं अपनी योग्यता बताने के लिए नहीं कह रहा हूँ, तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि शायद आपको पसंद आए। तो मैं ये जी, मुझे छूना ही पड़, पहले छूता नहीं था, अब छूना पड़ता है, तो मैं हाथ धोता हूँ जरूर, मैं हाथ जरूर धोता हूँ। अब सिक्के को तो तुम पानी में डाल सकते हो, लेकिन कागज वाले को तो डाल नहीं सकते हो, तो कम से कम हाथ तो धो लो। और यदि आपको भगवान का काम करना है तो जरूर हाथ धो। अरे तुम उस गंदे नोट में जितने तमाम लोगों का थूक लगा हुआ है, उसको छूने के बाद और फिर भोजन करोगे क्या? तुम्हें क्या घृणा नहीं आएगी? लक्ष्मी कह रहे हो, अभी लक्ष्मी कह रहे हो, और कर गवर्नमेंट का आदेश आ जाए कि 500 के नोट बेकार हो गए, 1000 के नोट बेकार हो गए, पीछे हुआ था 2 साल पहले, 3 साल पहले जब भी, तो लक्ष्मी जी कहाँ चले गई उस कागज में से? उस कागज में से रातों रात लक्ष्मी जी भग गई।
वो कागज लक्ष्मी नहीं है, वो तो पत्र है। लक्ष्मी क्या है? जिससे आत्मा का पोषण कर रहे हैं। मन, बुद्धि, शरीर तीनों का पोषण जिससे हो रहा है। मन का पोषण सात्विक, सात्विक चीजों से, सात्विक अध्ययन से, सात्विक जो हम उपदेश सुनते हैं इससे। बुद्धि का पोषण सात्विक क्रियाओं से और सात्विक पदार्थों से शरीर का पोषण, ये लक्ष्मी है। ये प्रश्न किसी ने पूछा नहीं था, लेकिन जरूरी था, इसलिए मैंने अपनी ओर से रख दिया था। घटना आज की थी इसलिए बताया मैंने।
श्री राधे राधे। प्रकृति माता के द्वारा प्राप्त सात्विक वायु अर्थात ऑक्सीजन, जल, दूध, फल, घास, शाक, सब्जी, अन्न, ये सात्विक जो पदार्थ हैं ये जीवात्मा के पोषण में काम में आते हैं और आत्मा ईश्वर का रूप होता है, तो ईश्वर की सेवा में लगने के कारण ये सब लक्ष्मी है। और यदि किसी के पास ये सब सुलभ हो तो उसके पास चाहे नोट और सिक्के एक भी न हो तब भी वो जिंदगी आराम से बिता सकता है। और यदि किसी के पास ये सब न हो तो चाहे नोट के ट्रक उसके पास भरे रखे हों, सिक्कों की गोदाम भरी पड़ी हो और उसके पास ये सब न हो जो अभी मैंने बतलाया खाद्य पदार्थ, तो वो मर जाएगा। क्योंकि वास्तविक लक्ष्मी वही है जो भगवान के पोषण में काम में आती है, वो खाद्य पदार्थ है। प्राचीन काल में क्या कहा जाए, अभी सौ वर्ष पहले ही जिनके पास यह सब खेती बाड़ी होती थी, भोज्य पदार्थ होते थे, वो रुपए पैसे की चिंता नहीं करते थे। वो खुद भी खाते थे, दूसरों को भी खिलाते थे और कभी किसी से पैसा नहीं लेते थे और बिना पैसे के जीवन आराम से कट जाता था। लेकिन किसी के पास एक खाद्य पदार्थ न हो और रुपए पैसे भरे पड़े हों तो उसका जीवन आराम से नहीं कट सकता है। इसलिए विचारणीय विषय है कि सिक्के से वस्तु का महत्व ज़्यादा समझना चाहिए। सिक्के का महत्व नहीं ज़्यादा है, सिक्के से वस्तु का महत्व ज़्यादा है, क्योंकि वो लक्ष्मी है। और उससे भी ज़्यादा जीवात्मा का महत्व समझना ही चाहिए, क्योंकि वो नारायण का स्वरूप है।
तो लक्ष्मी नारायण दोनों ही महत्वपूर्ण हैं, किंतु सबसे अधिक पूज्य तो नारायण ही हैं, वो जीवात्मा के स्वरूप हैं। तो सिक्के से ज़्यादा वस्तु को अर्थात लक्ष्मी को महत्व देना है, उससे ज़्यादा भी जीवात्मा को। यदि इस कहीं हम इसका उल्टा करने लग जाएंगे, अर्थात वस्तु तो रखेंगे और नारायण की उपेक्षा कर देंगे, वस्तुओं का भंडार अपने पास रख लेंगे और किसी को खाएं खिलाने को नहीं देंगे, न खाएंगे न खिलाएंगे, तो वो वस्तुएं पड़ी रह जाएंगी और जीवात्मा की क्षति होगी, जिससे वो भगवान का अपराधी बन जाएगा। और यदि कोई सिक्कों का महत्व ज़्यादा समझेगा और सिक्कों को बचाने के चक्कर में वस्तुओं का सदुपयोग नहीं करेगा, वस्तुएं जो लक्ष्मी के स्वरूप ने बतलाया उनकी उपेक्षा कर देगा, केवल धन ही धन इकट्ठा करेगा, तो वो खुद कंजूस बन करके दुर्गति को प्राप्त करेगा और भगवान का अपराधी बन जाएगा, क्योंकि भगवान और लक्ष्मी दोनों की उपेक्षा उसने करके केवल ये चलित पत्र अर्थात सिक्के को महत्व देने लग गया। तो विवेक के साथ विषय को समझना चाहिए और भगवान की भक्ति में लगना चाहिए। भगवान का आदर सर्वाधिक है, उसके बाद लक्ष्मी का आदर है। और ये सिक्के जो हैं इनका आदर जरूर है, लेकिन तभी है जब ये लक्ष्मी और भगवान की सेवा में लगे। और यदि अपना महत्व ज़्यादा समझने लग जाते हैं, लक्ष्मी की और भगवान की उपेक्षा कर देते हैं, तो ये तमोगुणी हो जाते हैं। ये इसको धारण करने वाला धारक जो होता है उसका नाश हो जाता है। जो रुपए पर लिखा रहता है मैं धारक को इतना रुपए देने का वचन देता हूँ, ये जो रुपए को ही सर्वाधिक महत्व देने लग जाता है, भगवान और लक्ष्मी की उपेक्षा कर देता है, तो उसका नाश हो जाता है। अर्थात ये उसकी सुरक्षा नहीं कर पाते, उसका नाश करने वाले हो जाते हैं। और ऐसे व्यक्ति मिलते हैं जिन्होंने इसका सदुपयोग करके इनके द्वारा परमार्थ बना लिया, भगवत प्राप्ति भी कर लिया। और जिन्होंने इन्हीं को महत्व दिया और भगवान को महत्व नहीं दिया, वो अपनी हानि कर लेते हैं। इसलिए विचारणीय विषय है कि हमको सर्वाधिक भगवान का महत्व देना है, उसके बाद भगवान की सेवा में लगने वाली लक्ष्मी का, और उसके बाद ये धन जिसको सिक्के के रूप में हम देखते हैं। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।